हाई फ्रेंड्स मैं आ गई हूँ आपकी फ्रेंड्स सैम और इस बार का ब्लोग सौरी बहुत लेट आया है क्योंकि मैं बहुत बीजी थी और क्यों बीजी थी आपको मैं बताती हूँ आपको तो लाश वीडियो पता होगा मैं ससुराव गई थी सर्प्राइसली विजिट की अपने आका देखा होगा और अगर नहीं देखा है ताप जाके मेरा लाश प्रिवेस ब्लोग देख सकते हो तो उसके बाद मैं आई हूँ अपने मम्मी के घर जहां पर मैं इतनी सारे कजन ब्रदर्स लों आसपास रहते हैं उसमें इतनी बीजी हो गए कि इस बार का क्या कर रहे हैं अभी लग रहा है मेहंदी और मैं आठ साल बाद मेरे भाई को और मेरे करजन बदर्स को राखी वा दूंगी हर साल मैं कोरियर कर देती हूँ आना नहीं पॉसिबल होता है पर इस साल हमारा प्लान बना तो हम आ गये हैं तो इससे जादा खुशी की बाद तो कुछ होई ही नहीं सकती है तो मैं जित्ते भी राखी में जो भी होगा मैं आपको आपडेट देदी रहूँ कर दो मैं myös और झालो आपको आपको आर दोर आपको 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 हत्यादा पुछ हूँ कर दो Partners वालो यह मेरे ममी के दो ग्रैंड सन मीरी दीदी के बेटे और मेरे पेटे ममी को महंधी लगा के दे रहे हैं ममी भी फुल सपोट कर दी है उनको गुद्ट मॉर्निंग फ्रेंड्स तो आज है रक्षा बंदन और आप सब को हैपी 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 रक्षा बंदन तो मैं सुबह सिक्स थर्टी बज़रा है मैं उट गई हूँ और यह दिखिए मेरा छोटा सा महंदी भी मैंने लगाया है ज्यादा कलर नहीं आया है क्योंकि मैं जल्दी उसको दो दिया था तो अब मैं जल्दी से खाला जितने भी बनने वाला उसका पहले में प्रेफरेशन कर लेकी हूँ क्योंकि सब जल्दी ही आने अब ही सबसे पहले मेरे कजन ब्रदर जो बुआए के लड़के वो आने वाले हैं एक थर्टी तक तो सबसे पहले मैं उनको राकिवानने वाली हूँ तो उसके लिए ब्रेक्फर्श बगरा जल्दी बना रहे हूँ क्योंकि वो खाके वो आफिस जाने वाले है और डारेकली यहां का वेदर बहुत बहुत ज़्यादा आजीब है क्योंकि always sweating होता है आपको हमेशा लगेगा कि आप कोई गीला कपड़ा पहन के बैठे हो हमेशा ही face और कपड़ा sweating से गीला रहता है जिसके वज़े से सबका तब यह थोड़ा बहुत खराब है अजी बहुत गीला आपको हमेशा ज़्यादा है इसके अजी और यहां पर मैं और नोस्ट भाईया का बाल जला चुकी थी आपको पीछे से सब के आदा जारी होगी जो सब मुम्मी को बुला रहे हैं क्योंकि हम इसलिए बुला रहे हैं ताकि वह थोड़ी सी कुछ रिस्पांस करें कुछ बात करें इसके लिए आप यह चूटासा ब्रेकफर्श का थाली देख रहे हैं अगर मुम्मी का हैमरज नहीं होता और मुम्मी अगर अच्छी रहती तो इससे दस फुन ज्यादा आइटम्स हमारे घर में बनता है और बनता था पर हम से जितना वुना range किया क्योंकि मुम University, कभी हम नहीं ले सकते उनका जो कैपेसिटी था वो कैपेसिटी कभी हम मैच नहीं कर सकते अभी बस यही प्रेक कर रहे कि मम्मी जल्दी से ठीक होके खड़ी हो जाए और अभी वक्त है बच्चा पाटी और मेरे भाई को राखे बानने का समय आप बहुत लोगों को ऐसा लग रहा होगा कि आज राक्षा बंदन के दिन मेरी सिस्टर रेडी क्यों नहीं हुई है वो क्यों ऐसे घर के कप्रे में है एक्चली फर्स जीजन यह है कि उसका तब्य ठीक नहीं है और सेकेंड यह है कि मम्मी का सारा काम आज उसने किया जिसके वाजे से उसको बिलकुल ताइम नहीं मिला हुआ कि कर दो थीज है कि कर दो थाएं है कि मेरी नहीं ताजे मेरी थीजिए झाल आजेफ। कि मेरी ते कि प्रिकों बाहँ चाल कि प्रिकों जिसके लिए हुई लखादने हैं और यह बहुत दिनों बाद हम सब भाई बेहन उनके बच्चे सब मिलके एक साथ लंच कर रहे हैं और इवनिंग को मैंने यह चोटा से केक बनाया था मेरे सिस्टर्स के बच्चे जो नहीं है पैते सुबा और सारे बच्चों के लिए ताकि उनको और थोड़ा सा अच्छा मोमेंट मिल जाएं इंजॉय करने के लिए तो यही रहा आज का छोटा सरक्षा बंदन का ब्लॉग तो इसी ब्लॉग के थ्रू मैंने कुशिच किया कि मैं मेरे घरवालों से आपको इंट्रुड़क्शन कराओं और अगर आपको यह ब्लॉग अच्छा रगा है तो प्लीस लाइक, शेर और सब्सक्राइब मैं चैनल और मिलती हूं मैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाइबाइब टेक क्याएब